आपने अधिक्तर लोगों को बोलते हुए सुनाओगा कि CAT की LRDI बहुत टफ होती है, बहुत टफ होती है, सज भी है कही हद तक, लेकिन अगर आपके पास एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी है कुश्चन्स को सौलू करने की, तो आपको ये कभी टफ नहीं लगेगी, ठीक है, तो बहुत ध्यान से अगर हम लोग LRDI पे ध्यान दे CAT की, तो इतनी टफ नहीं होती जित्ता हम उसको समझ लेते हैं, मेरी बातों पर ध्यान देना, इतनी टफ नहीं होती जित्ता उसको हम समझ लेते हैं, ठीक है, तो आज के वीडियो में, मैं आपको बहुत बारिक्षी बारि ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं है ना देखते हैं इसको अच्छा एक चीद ध्यान रखना जितने भी नएने स्टुडेंट्स मेरे चैनल से एड़ हुआ है आप ही के लिए सिर्फ हमने हमारे चैनल पर मॉनेटाइजेशन बंद करके रखा हुआ है ठीक है तो यह बस जिन्दगी में ठीक चलो शुरू करते हैं और हां टफ से टफ कोशन के इसी सॉलुइशन आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे तो उसके लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाईए प्लेलिस्ट पर आपको CAD, Z, CMAT, IPM सब के प्रीविए से सॉलुइशन समल जाए CAD के आपको DILR के भी बहुत ईजी सॉलुइशन मिलेंगे ठीक है चली शुरू करते हैं और टेस्टिमानी जे रोड लेखना ना देखो मैं बहुत बारिक-बारिक सी चीह समझाऊंगा इसमें गहां हम लोग गलती कर देते हैं यह मैं इन चीज़ सीखना ABC visited an entertainment park that has four rides each rides last one hour and can accommodate one visitor at one point देखो छोटी-छोटी सी बातों को underline कर लिया करो एक visitor एक ही point of time पे जाएगा All rides begin at 9 a.m. and must be completed by 5 p.m. except for ride 3 for which the last ride has to be completed by 1 p.m. अच्छा ride 3 में 1 p.m. पे complete होने चाहिए ठीक है कुछ चीज़े आपको इधर लिख लेनी चाहिए जो जो आपको काम की चाहिए लगे ride 3 1 p.m. रहेगा last ठीक है 9 to 5 job है आपकी ठीक है छोटी-छोटी सी चीज़े ride open ride gates open every 30 minutes therefore 10 10 30 and so on ठीक है यहाँ पे ride gates open होगे whenever a ride gate opens there is no visitor inside the first visitor waiting in the queue buys the ticket just before taking the ride यहने आप ride के जस्ट पहले ticket खरीद होगे 31 सी बातों ध्यान से पढ़ना और ticket के price दे दिए 20, 50, 30, 40, ride 1, 2, 4 respectively कई बार हम लोग respectively पढ़ना भूल जाते है LR में हमें लगता है random price होगे तो हम यह सोचते है कौन सी ride का 10 रूपीज कौन सी ride का 50 रूपीज तो आपका question तो यहीं पे खतम हो गया थे ठीक है क्योंकि इसमें respectively लिख दिया अचा देखो कुछ basic चीज़े एक इसने time बता दिया 9-5 और slot बता दिया 30-30 minutes के और price भी उता दिया अब देखो मेरा main काम क्या होना चाहिए जित्ता question को छोटे छोटे पार्ट में break कर लो question solve करने में उतनी आसानी हो जाई तो like 9-5 था एक में बना लेता हूं 9 then 9-30 खट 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 यह करना इसे 5 पीम तक चल्दी जंदी बना लो अब भी साथ में बनाते जाओ 11 11-30 12 12-30 है ना हाँ बस बनाते समय इरिटेट में मत हो ना नहीं तो अगर इत्ते-त्ते में इरिटेट अगर होने लगे तो निकल लिगा cat फिर तो ठीक है वीडियो केंट में देखना आपको एक खास बात बताऊंगा थ्री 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 थर्टी फो फो थर्टी और यह फाइव है ना अच्छा यह सब अपना स्क्रीन ज्यादा हो रहे पान एसा कुछ कर लेते हैं कि एक ही स्क्रीन पर मुझे सब दिख जाईए देखो दिख गया ठीक है यह 925 थोड़ा सा वो छोटा फिड़ लेता हूं अब बहुत बढ़िया होगी अपना काम ठीक है उम्मीद है आप लोगों को भी दिख रहा होगा यह आप बना लो अच्छा राइट कितनी है आपके पास फोर राइट कितनी है फोर तो ऊपर जो कॉलम रहेगा उसमें अपन आर वन आर टू आर त्री आर फोर लिख लेते है ठीक है इतने लंबे-लंबे लाइन खीचने की जवरत नहीं थी फिर भी अब भावनाओं में बहे के अपन लाइने खीच लेते है ठीक है राइटिंग प ठीक है देखो एक क्या है आर वन फिर क्या है हमारे पास अार टू कि फिर क्या है हमारे पास आर थी और फिर क्या है आर फोर परशन तो फीर नहीं ए ए बी सी अचान उपर इनोंने प्रैस भी दे दिया था पर रहाएक 20-50 30-40 को यहीं पर आपान में लिख लो 20 50 then 30 और 40 रुपीज बार बार क्या होता है दिल्र सौल करते हैं उपर जाने की जोरत नहीं है आप जित्ता एक स्क्रीन जैसे या एक पीज होता है जब हम कॉपी में सौल करते हैं आपकी इस आखों के सामने सब कुछ दिखना चाहिए आपको ठीक है यह हमने लिख लिए यहां तक एच अप थरी विजिटर टुक अट रिस्ट वन राइट कम से कम एक राइट लेंगे देड नॉट नेसेसरी टेक आल राइट जरूरी नहीं की सभी राइट लेंगे नन अप देन टुक दा सेम राइट मोर देन वंस देखों कोई भी एक एक रा इमेडेटली आप्टर दे कम्पलीशन अप दे राइट जैसे लाइट का टाइम करता हुआ तुरंद निकल जाओ नो वन टेक्स ब्रेक इंसाइड पार अन्लेस मैंशन एक्स्प्लिसिटली याना जब तक आप से कहा ना गया तब तक आप ब्रेक नहीं ले सकते ठीक है अब यह कंडिशन दिवी है देखो ध्यान से देखना है आप सोचों कि यार इत्ते असान तरीके से कैसे कर दिया इसमें यहना चित्रा नेवर वेटेट इन दे क्यूब चित्रा ने वेटी नहीं कर रही है मैडम एंड कंप्लीटेड हर विजिट बाइ 11 एम चित्रा की विजिट 11 एम पर हो जाएगी है न यहां पर चित्रा का क्या हो जाएगा कंप्लीट छोटी छोटी चीज़ें ऐसे सामनी लिख लेनी चाहिए अच्छा चित्रा ने 50 रुपीज दिये अब देखो चित्रा जो हैं दो आप्शन है इसके पास या तो 50 रुपीज की एक राइट कर ले या तो 20 और 30 का एडिशन भी 50 है या दो राइट कर ले 20 प्लस 30 की ठीक है और इन्होंने क्यूँ में वेट नहीं किया है 11 एम पर खतम भी हो गया है ठीक है जित्ता पता है उत्ता ही करके छोड़ देना चाहिए कोश्य है मतलब पॉइंट फर्स्ट पॉइंट हो गया सेकेंड अंजली टुक राइट वन एट 11 एम चलो अंजली का कुस्तु दिये यहां पर अंजली आ गए 11 एम पर अब ध्यान दो हमने बोला था यहां तो चित्रा आर्टू है न यहां प्लस आर्ट्री तो आर्वन आ गया मतलब चित्रा आर्वन प्लस आर्ट्री कर रही हो गया और देखो 10-11 एम पर चित्रा का कंप्लीट हो गया मतलब एक राइट इसने 9-10 कियो गया 9-10 कुनसी कियो गी आर्ट्री देखा ऐसे दिमाग चलाते हैं चित्रा का काम पूरा कंप्लीट हो गया ठीक है 50 रुपीज भी हो गया और 9-10 एक राइट की 10-11 दूसरी राइट की य तो हम सिर्फ ए और बी के बारे में सोचेंगे यहां तक बात समझ में आ गए अंजली की यह राइट चालू गए जो 12 तक चलेगी ठीक अब देखो आगे इट वास दा आउनली राइट वेर अंजली वेटेड मतलब अंजली ने सिर्फ यहीं पे वेट किया अब अंजली वेट नहीं करेगी शॉट में कुछ भी लिख लो अंजली वेट नहीं करेगी ऐसा कुछ भी हैं अपने हसाफ से एक डिनोशन बना लिया करो थर्ड पॉइंट विपासा बिगन हर फर्ष्ट ऑफ द थ्री राइट देखो छोटी छोटी से बाद विपासा बिगन हर फर्ष्ट ऑफ द थ्री राइट मतलब इसने टोटल तीन राइट की हैं तो देखो चितरागा तो हमें पता चल गया, दो राइट की है, विपासा का इन्हों ने बता दिया, थ्री राइट की है, ठीक है, at 11.30 एम, इसने 11.30 पे तो, राइट बन तो हो नहीं सकता, क्योंकि अंचली हैं अभी, यह न, 2, 3, 4 में कुछ भी हो सकता है, यह काम की एक चीज थी, यह न, हर पॉइंट में बहुत सारा डेटा फिल कर दोगे, इसका क्या मतलब हो देखो, चितरा का तो कंप्लेट हो चुका था, चितरा ने टोटल किते खर्च किये थे, 50 रुपीज, मतलब तीनों ने 12.15 तक 50-50 रुपीज खर्च किये होंगे, क्लियर है, अंजली का 20 हो गया, इसको 30 रुपीज और खर्च करने, अच्छा 30 रुपीज की रुपीज सिर्फ आर्थरी है, और अंजली अब बेट भी नहीं करेगी, तो अंजली का देखो, 10-12 हुआ, 12 जैसे ही हुआ, अंजली रुपीज थी पर चले जाएगी, ठीक है, 12- 10-1, इसे बॉक्स बना लिया करो, ताकि आपको याद रहे, अंजली यह, इस बॉक्स में अब इसको नहीं करना, ऐसे ही, इच्छा हो तो इधर भी कर लो, ताकि ओवरलेप नहों पाए, ठीक है, आपको समझाने के हो, चित्रा का यह, 10-11, यहना, 11 पर हो जाएगी, और यह अब देखो, विपासा की बात करें, विपासा को अगर 50 रुपीज कर्च करना है, तो सिर्फ राइट 2 ही बजी, और विपासा आई कब हैं, विपासा आई हैं, आपका 11.30 एम पे, तो 11.30 पर देखो, राइट भी खाली थी, यहाँ पे आप विपासा से राइट कर वाओ, त जिसका भी 11.30 से 2.30 तक चलेगा, तो विपासा की यह हो गई, राइट, तीनों के 50-50 खर्च हो गए, 12.30 तक और 1.00 पे अंजली भी फ्री होगी, यहाँ तक हो गया काम, फोर्थ और लास्ट पॉइंट, दे लास्ट राइट टेकन बाई अंजली और विपासा वाउस थी, ठीक है, मतलब जो भी होगी, I think R1 तो होगी नहीं, और R3 भी होगी नहीं, R4 या R2 में सी, R2 भी नहीं होगी, तो R4 ही होनी चाहिए, लास्ट राइट जो भी थी, ठीक है, देख लेते हैं, या अभी आप तो यह भी सोख सकते हो कि R3 भी हो सकता है, हो सकता अंजली की ही ला 30, अभी तो वेट कर रही हो सकता है, फोर अंजली तो कम्प्लीट हर राइट, विफोर स्टेंडिंग इन्द क्यू, फोर देट राइट, विपासा टुक अ वन आर कॉफी ब्रेक, आफ्टर कम्प्लीटिंग हर प्रिवियस राइट, यहां पे गेम होगा, इसके पहले इसको वन आर का ब्रेक भी लेना है, तो देखो राइट थरी तो हो नहीं सकती, है ना, क्योंकि यहां पे तो वन आर का ब्रेक ही नहीं है, वन एंड हाफ आर टोटल विपासा की बात हो रही है, है ना, वन आर का यह कॉफी ब्रेक लेंगी, प्लस, 30 मिनिट हीज का वेटिंग टाम रहेगा, मतलब 12.30 पे अगर अपन माने, तो इसकी राइट अप चालू होनी चाहिए, यह 2 पी एम पे, है ना, 2 पी एम पे चालू होगी, तो अंजली 1 पी एम पे फ्री है, अंजली अगर मैं राइट 4 पे इसको करूं, है ना, क्योंकि लास्ट रेट सेम होनी चाहिए, तो अंजली अगर राइट 4 पे चले जाती है, और राइट 3 की एक चीज़ और 1 पी एम के बाद यह राइट नहीं होगी, तो राइट 3 को आप इसे 1 पी एम होगा, इसके बाद इस राइट पे कोई नहीं बेटेगा, यह अपन ने रेड रेट कर दिया ताकि अपन को समझ में आ होगी, क्योंकि राइट 3 में 1 पी एम के बाद भी नहीं आ रहा हूँ, वैसे भी समिकरंट भी नहीं बन रहे थे, ठीक है, अब ध्यान से देखो, राइट 4 में देख लेता हूँ, एक बज़े में तुरंत अगर अंजली को ले आता हूँ, तो अगर 1 से 2 आ गई, और 12 30 के ब ठीक, तो 2 पी एम पे विपासा आ जाती, है ना, 1 अट आफ आर 12 30 से काउंट भी हो रहा है, लेकिन विपासा की तो दो ही राइट होई, और ये इनकी आखरी राइट होती, क्योंकि लास्ट राइट से होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा है, विपासा की टोटल र राइट करवानी पड़ेगी, अच्छा आखरी कॉमन तो आर 4 ही आना है, अब अंजली आर 1 में जा चुकी है, आर 3 में जा चुकी है, मतलब 1 पी एम पे अंजली को अब आर 2 में ही जाना पड़ेगा, लास्ट रेट सीम करनी है न, तो 1 से 2 पी एम पे अंजली इधर से ले ग अब अंजली तो वेट नहीं कर रही, तो सीधे 2 पी एम पे वो कहां चले जाएंगी, आर 4 पे, अंजली है न, आर 2 से सीधे आर 4 पे 2 पी एम पे आ जाएगी, ठीक है, अब विपासा वाला पॉइंट, अब विपासा ने लास्ट रेट में वेट किया था, अब देखो, तो साड़े बारा, ध्यान से नहीं, 12.30 पे यहां से फ्री, और अंजली की लास्ट रेट चालू होई है 2 पी एम पे, मतलब अंजली फ्री जो होगी, वो 3 पी एम पे होगी, ध्यान से देखना, अंजली 3 पी एम पे फ्री होगी, और विपासा की आकरी रेट यहीं पे और वो तो 3 p.m. के पहले मतलब 1.30 के बाद ये फ्री रहेंगी 1.30 से 3 p.m. तक फ्री रहेंगी तो इसको तीसरी राइट अपन कप करवा सकते हैं 12.30 पर यहां पर फ्री हो रही है 12.30 से 1.30 अब 12.30 से 1.30 इसके पास क्या बचा जाने के लिए 12.30 से 1.30 ये R3 में तो जा नहीं सकती तो क्या बच रहा है उनके पास देखो विपासा की बात करें R4 में आ चुगी 12.30 से 1.30 ये राइट काम करेगी नहीं R3 बचा क्या R1 तो विपासा 12.30 से 1.30 ये ये टाइम स्लोट किसको दे देंगी पूरा विपासा लिए तो राइट वन को ये हमारा चार्ट कम्प्ल क्वेशन था ये उससे ज्यादा का नहीं था ठीक है अब तो बस अंसर ही लगाने चलो देख लेते हैं क्वेशन क्या क्या है what was the total amount spent by विपासा विपासा का total amount देख लेते हैं यहां पर उसने 20 रुपीज खर्च किये यहां पर 50 70 और यहां पर 40 70 और 40 110 येना 20 प्लस 50 प्लस 40 option c अब तो चिर्फ अंसर लगाने यह सब महमाया है अब ठीक है second 2 p.m तक अंजली ने कितनी रैट कम्प्लीट कर ली तो एको 2 p.m पर यह अंजली ने चालू की थी इसके पहले बाकी सब कम्प्लीट कर ली 1 2 3 तो रैट 1 2 3 तीनो आगे बस रैट 4 बची थी तो 1 2 3 option B मैंने क अब तो अंसर लगाने विच रैट वस टेकन बाई all the 3 वीजिटर रैट 1 में दिखी रहा था देखो रैट 1 में तीनो आगे रैट 1 4th question how many रैट इड अंजली ने चित्रा टेक इन टूटल अंजली और चित्रा ने टूटल कितनी रैट की तो अंजली ने चारो रैट की थी औ इत्या simple simple question थे 5th what was the total amount spent by spend on tickets by अंजली अंजली ने तो चारो रैट की है यहने 20 रूपीज वाली भी की है 50 रूपीज वाली भी की है 30 रूपीज वाली भी की है और आखरी था 40 रूपीज वाली भी की है तो यह 70 और यह 71 40 रूपीज इसने इस पेंड की है यह ना इन चारों का एडिशन था अंजली का ठीक है तो उम्मीद है यह वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा यह ना इस तरीके से लाटिया ही करते है ठीक है वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करो और अभी तक वीडियो देख रहा है और अगर आपको हमारा कोड्स पर्चेस करना हो तो catipmed.com slash cat2024 पर जाके पर्चेस कर लो और next year उसके cat देन है तो slash cat2025 पर जाके आप पर्चेस कर सकते हो ठीक है थैंक्स फ़र वाचिंग दिस वीडियो